रखदो मेरा जनाजा मुझ में जान आगई है जाओ दी बोतल दावू ले आओ दुकान आगई है न तुम छटपर आती न में तेरा दिवाना होता न तुम अध्धा उठा कमारती न में आख से काना होता तो अब की चूनवा में रुपेया इतना अधिक होगे हजार पार अब की चूनवा में दिग गए गभववा में लड़का भर भर लईया है रुपेया कुल जववा में पीके हुए हैं सब भी हो चुबो तल अपवू क्योंकि लैला ने लग को प्यार की फाइल बना दिया मजनू ने इसे अपनी स्टाइल बना दिया जब प्रेमियों का दर्द उन से देखा नहीं गया तो अंबानी बंधों ने मोबाइल बना दिया च्छक पर खरी होकर अपनी जुल्फें लाराती हो कसम भगवान की आसाराम की बिटिया नजराती है मेरी जुल्फों में भी बाल मिलते हैं पका पका आप क्यों मुझे देखकर होते हैं हका बका मेरी आवकाद किसी कभी शायर से कम तो नहीं लोग गलते से समझ लेते हैं च्छका वका हम इस वक्त गुजारिश कर रहे हैं आईए लाहबात की जमीन पर चलते हैं जहां गीत और घजल का एक ऐसा शायर जो तंस भी करना जायनता है और बड़े सलीके से तंस करता है एक ऐसा शायर जिसने पूरे हिंदोस्तान मे ऐसी शायरी की है मजाहिया शायरी की है उससे इस्तिमास कर रहा हूँ निवेदन गुजारिश कर रहा हूँ लाल बिहारी अंबर जो लाहाबास से हमारे महमान कभी हैं उन से इलतेमास कर रहा हूँ कि हमाई पर तश्रीफ लाएं और अपने मियारी कलाम से मुशायरी और कभी सब मिलन की काम्याबी में अदाफ़ा फरमाएं देखे दूर से लोग तो खत्रे में पढ़ जाते हैं कि कोई शायर है कि शायरा है असलाम अलेकूं देखे लाल बिहारी भाई आज हमारा नाम आप सही लीजेगा वरना वल्दियत खत्रे में पढ़ जाएगी यह समझे आपका नाम खराब नहीं करूँगा क्योंकि हमारे में तो पुनर जन्म भी है हम अगले जन्म में आपके हो लेगी बहुत दौाएं करते हैं और सुप्रिया ने इसकदर यहाँ पढ़ दिया है कि हमें जो है संजेदत की तरह यहाँ आना पढ़ा है क्योंकि उनको प्रियादत के बाद सुप्रिया आ गई और सुप्रिया के बाद ये संजेदत भाई आपके सामने आ गई क्योंकि लैला ने लग को प्यार की फाइल बना दिया मजनू ने इसे अपनी स्टाइल बना दिया जब प्रेमियों का दर्द उन से देखा नहीं गया तो अंबानी बंधों ने मोबाइल बना दिया अब अपने वतन की मिट्टी से इतना था प्यार उनको कि डाक्तर अब्दुलकलाम ने मिसाइल बना दिया तो धन्य हो अब्दुलकलाम भाई ये लो मेरा सलाम भाई आपने जो मिसाइल बनाई युद्ध में तो आई देश की राजनीत में भी बहुत काम आई आप कभी नहीं बन पाए एक पती मगर इसी के बदवलत आप बन गए राश्ट्र पती कास हम भी आपकी तरह निर्विब्यादित होते तो हर समस्याओं के समधान होते अगर हम गलती से कटब ही बना देते तो निश्चित ही जैगहागाओं के परधान होते बहुत अच्छे भाई नाल बिहारी अंबर जिन्दाबाद और बहुत ही दुआएं आपने बहुत ही दुआउं से नवाजा बहुत धीरे धीरे आप पर पहुंचूँगा बहुत कम समय दोगा क्योंकि हमारे बरे शायर जोहर साहब अलताब साहब बैठी है मैं आप अब स्राव करता हूँ हमारे बीच में देश की नहीं पुरविश्च भर की बरिश्चिक कवित्री डाक्टर सुमन दूबे जी बैठी है मैं उनको भी बहुत बैठी क्या है इस समय जाड़ा इतना है कि विर्कूल बीचो बीच आए ठी है मैं उनको बहुत नमन करता हूँ आपको धेर सारे सलाम करता हूँ आप यहाँ से अपने काम करता हूँ जो अपनी पतनी से प्रेम करता है उसको राम कहते हैं जो कई अउरतों से प्रेम कर जाता है उसको आसा राम कहते हैं अब आप लोग बहुत ही प्यार से सुने हैं बड़ी दुआएं सुने हैं कि दुबला हूँ पतला हूँ, दुबला हूँ पतला हूँ हनुमान बन जाओंगा, आपने जिताया तो परधान बन जाओंगा, एक बार दिल से लगा के तो देख बोरी कपड़ा उतारू तो सलमान बन जाओंगा, वाह, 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 यही नहीं पहना पांट सो चाहिए नहीं एक हजार चाहिए पर मभबतों से भ़रा ये बाजार चाहिए आसाराम बाप ने जेल से कहा है हमको रधे माईई तेरा प्यार चाहिए हम आम आदमी कहा से पाए इतना फुटकर मोदी जी आप ही से उधार जब बैंक की लंबी लाइन में अंदर हम गए तो बैंक वाला बोला या बाधार चाहिए तो बंद जब से पानसव हजार हो गया तब से डाउन यह हमरा बजार हो गया पन्द जब से पान सो हजार हो गया तब से डाउन यह मरा बजार हो गया कोई लाइन में है कोई साइन में है मुझा बना करके कोई डियाइन में है कोई गलियों में है कोई पूंचों में है गाव कस बोवा कोई सिबिल लाईने है मोदी दादा बताओ अब क्या है इरादा आपके चक्कर में सब उधार हो गया बंद जब से ही पांसो हजार हो गया पहले लैला मर गी इतने लोग मर गई पहले लैला मर गी फिर मजमू मर गा तो हम इस साह ने कहा बाद में दोनों को जिन्दा किया जाएगा आप पांसो एक हजार वापस करें इसके बदले में गुई हजार दिया जाएगा बोली जन्ता के हमको ऐमोदी बता इतने पैसे में क्या क्या किया जाएगा पहले लैला मर गी फिर में गी फिर में यह इसे ही कह दिया आपकी महबत में और ऐसे ही हम बहुत बार कहते ठिरते रहेंगे हमारे दोस्त अब मेरे जाने जिगर आली जनाब नदीन जाबेश साहब बैठे हैं मैं इनको ठेट सारी दुआउं से नवाता हूँ शेख सलाहुदिन साहब अपना मुल्क सबसे प्यारा है यह उन्होंने उस साबित इसलिए कि जाएगा वालो आपके मुशायरे के लिए उन्होंने अपने अरबियन कंट्री को कुछ दिनों के लिए रुकसत करके यहां आए है 25 तक वो हमारे बीच में है और इंसालला मैं उनको बहुत दुआएं देता हूँ इधर से जितने लोग सवगिया आरब जाएंगे यहां से मैं सब को ठेट सारी दुआएं देता हूँ इंसालला अपने वतन की मिट्टी महकती रहे वो जहां भी जहां जाएं और मैं राहि ही दुआएं देता हूँ रोहित खान हमारे बीच में है जाबेद सिद्धी की भाई बैचे लिए है सभी लोग मिल जुनके जो मुशारा कर रहे हैं इससे यह लगता है आपकी महपते का बहुत ही महपते नाव हैं हमारे बीच में आप देख रहे हैं अनौर सहाब ऐसे संच दिरू में यह बात कही थी कि नाम सही लीजिए मेरा सलम अनौर नाम है अनौर मेरे वालिद का नाम है इसलिए वल्दियत बिगड़ जाती है अच्छा जी यह बात हमने परताब गड़ में भी कही थी आपसे अच्छा जी बहुत अच्छा है ने ने मैं आपको इस नाम से भ तीसरी निजामत चल रही है और मैं इनको बहुत दुआएं देता हूं आपका मुशारा बहुत जंग गया बहुत कामयाब हो गया है और मैं चाहता हूं कि आपके बीच में थोड़ी देर मौद मस्ती और करें कि जो कहरा जख्म होता है वो पुरुआई में खुलता है सिले कप यह नोटबंदी का दर्द हमने कहा कौन कहता है कि मोदी के परिवार नहीं है उनको किसी औरस से कभी प्यार नहीं है वो इसलिए अमेरिका लंडन को जाते हैं मोदी से बढ़के कोई भी हुसियार नहीं है और आपके बीच में भाई नदीम जाबेद की यहां जो बीच में अगर मुशायरे को पूरा फुश्बू दे रहे हैं मैं कन्बिनर अपने कन्बिनर भाई मेरे दोस्त जाने जिकर रासिब भाई साहब माताब भाई को और ओम प्रकास यादो जी मैं इन सब को बहुत ही दुआएं देता हूं उन्होंने हमको बहुत यहां शिदत से याद कि आए कुछ पंच्याओ कि माई कबो नुचूला फुकेस भाव जाई सुकुआर निकरिए और भाया हु कौन भरोसा पढ़ी लिखी होसियार निकरिए जंगर चोर महरार निकरिए लड़े बदे बर्यार निकरिए के करे मूडे सान वगारी कुल चीजिए बेकार निकरिए व माई कबो नुचूला फुकेस आओ कुल चीजिए बेकार निकरिए बढ़का निकरिए बड़का साधू बनके रिसी के सहरी दौर निकरिए के करे मूडे सान वगारी कुल चीजिए बेकार निकरिए अब पहले घरे घरे घ्यूमा था माकत रही महेरी अब तो गाउ भरे काई दौवा पिये जातवा देरी अब जब से गाउ में बिजरी होईगे घर घर होईगे टीवी अब कोने या तरे लड़कार होई मौजूरा होई बीवी ओखर मूसर चकरी जाता क्यों घरे ना अब इंटरनेट के यह युग में कितना आगे परिवार में करिए अब हमसे वर्यादान देओ हैं पहिन और सलवार में करिए के करें मूझे सान बखारी पुल चिलिए बेकार में करिए जा कहने हैं अब कहते हैं ना या मेरीका की हिम्मत है ना तो है उस चीन का कोई परचम जुका नहीं सकता है मेरे दीन का कोई परचम जुका नहीं सकता है मेरे दीन का इस मिटी से इनको कोई अलग नहीं कर सकता है ये मुलक नदीम जबेद का है और ये सेख सलाहुतीन का और मेरे दोस्तों इस मिट्टी से आपको कोई भी युदा नहीं कर पाएगा हम लोग एक्ता की कर्यों में इस तरह से रहेंगे कि मागले कोई तो दौलत जहान दे देंगे फिर नपीछे को हटेंगे जो जबान दे देंगे कैसे हिंदू से लड़ाएगा मुसल्मा कोई हम एक्ता के लिए अपनी जान दे देंगे मेरे मित्रो मुशायरे रवायत और अदब सिखाते हम भी यही सीखने आते हैं हम हसने हसाने का काम जरूर करते हैं लेकिन आप से कुछ सीख कर जाते हैं कुछ लोगों के नाम बाकी रह गए हैं बुरा नाम आनी अगर लेके फिर अपनी बात को आगे बढ़ाएगे मुशायरे में बहुत कम समयलेंगे क्योंको बहुत लंबी लिस्ट इत्तफाक ने आपने गए महपतन बहुत लोग आ गए हैं इसलिए हम अपनी बात को कम में करेंगे तो अच्छा लगेगा और इस तरह से आप हमें सुनेंगे और हमें थोड़ी देर के लिए महसूस करेंगे मैं आपके बीच में बहुत कम समय लूँगा ताकि आप तक अच्छे जो सायर बचे हैं आदम साहब बचे हैं और जितने सायर मेरे दोस्त बचे हैं उनको मैं भी सुनूँगा हमारे बीच में अफसार कुरेशी नगर अध्धक्स गांग्रेश इकबाल भाई अलबी साहब अब्दुल्ला भाई मेरे दोस्त मिराज भाई बनारस वाले इप्तेखार अहमत बबलू भाई ये दो नाम बहुत ही फुक्सूरत बनारस से चल कर आए हैं ये ऐसारस है जो पहले से बना है सिर्फ पीना रहता है ये हमारे दोरों भाई को भेड़ धर सारी दुआएं देते हैं हमारे बीच में और खासतर पर गुड़ु भादों हमारे दोस्त हैं उनको धर सारी तो भाई उनको बहुत ही महबत करने का बड़ा तजूर्बा है वो एक बार गोवा गए तो अपनी प्रेमिका से कहते हैं मैं तुमसे महबत का इजहार कर रहा हूं इसकदर तुमसे प्यार कर रहा हूं तुम कुछ बोलती कि नहीं तुमारी जबान क्यों बंद है उसने कहा देखते नहीं गुद्दू भाई मुह में कमला फसंद है बहुत अच्छे अभी मैं लखनव गया तो लखनव मैं जब गया तो वहां मेरी जेब कट गए और सामने लिखा था मुस्कुराईए कि आप लखनव में हैं हमने कहा बड़ी समस्याएं आ जाती हैं एक अध्यापक अपने एक सिसे से पूछा बेटा ये बताओ लड़की में कौन मात्रा लगे तो लड़कवा ठाड़ा हो गया बोला गुरू जी पहले लड़की या तो लड़की देख के बताएंगे कौन मात्रा लगेगा अगर छोटी हो तो छोटी एक मात्रा बड़ी हो तो बड़ी हो त करके एक आदमी ने कहा क्या सर्वती आखे क्या जुल्फ तुमने पाया है ऐसे लगता है पीपल से कोई भूत उतर आया है हमने कहा जब च्छत पर खड़ी होकर अपनी जुल्फें लाराती हो कसम भगवान की आसाराम की मिटिया नजराती हो वाह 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 अभी तो हमारे बा जो है नदीम साहब ने कहा अंबर भाई आपके सब बाल काले हैं कोई सफेद तो नहीं है हमने कहा मेरी जुल्फों में भी बाल मिलते हैं पक्का पक्का आप क्यों मुझे देखकर होते हैं हक्का बक्का मेरी आवकाद किसी कभी शायर से कम तो नहीं लोग गलती से समझ लेत थे बंबई उच में ट्रेन में 12 हिज्रे चड़ गए सबसे माग रहे हैं जब रंग मेरे पास आए बोले निकालो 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 हमने कहा हम खुदे हैं अपने आपको समहालो समहालो बगल में अचालक मवोई बैठे थे बोले हम आला क्या होगा बेक्या हम कहें बता दो पुगाने हैं बाद में देखा जाएगा आपका तो जलम खराब हो गया तो उन्होंने हमको बड़ी महोपते दी हैं और बड़ी है मैंने कहा मैं जानता हूं कि उस पार है उसके उपर वीशन हजार उधार है एक गाना आया था चलते चलते यूही रुख जाता हूं हो में चलते चलते यूहीं गिर जाता हूं है क्या यहूं प्यार है हमने कहा जब गी कि नट टूटे लड़ी चाहे लुड़ जाए साइकिल घरी एक गाना आया था पत्फर के सनम तुझे हमने महबत का खुदा जाना तव हम और दुखी हो ये जब तुम्हें साधी सुदा जाना एक गाना आया था इस गाने को अगर हम गाते ते गाना और हिट होता गाने के बोलते दर्द दिलों के कम हो जाते इस गाने को अगर हम लिखते तो उसके बोल यूं होते गर तेरे बगल में हम हो जाते तुम फुल्ज़री हम बम हो जाते ये दगता तो दोनों खतम हो जाते पूरे सभी रसम हो जाते पिता जी जो गल्ती से छूते छूता इमान भसम हो जा यदिस गाने को हम गाते पिच्चर वाले खतम हो गया इसी दोरान एक गाना आया अपकी लड़की ने हमको देख तर गाया मेरे प्यार को तुम भूला तो नो दोगे तो हमने कहा कई साल तक तुम भूला तो नो दोगे अगर तुमसे मिलने तिरे गहर में आऊं तो दस बारा गुंडे बुला तो न DENNIS Gए अगर प्यार से तेरी वाहों में आउं जहर दे के मुझे को सुला तो न दोगे मेरे प्यार को तुम भुला तो न दोगे इसी दौरान दूस्तों बावु मुलाइम सिंग्ञ की याद आ गए बावु मुलाइम सिंग और जैसे ख़र और लालु ने चुनाओ लड़ा, महागणदधन बनाके BJP को हराया, उत्तरपरदेश में यहाँ पर भाई मैकस भाई ने कहा, अंबर बाई अगर उत्तरपरदेश में बस्पास सपाव मिल करे कुनाओ लड़ेंगे, मैं तप चुनाउचिन क्या पाय हुगा हम बाई में के़ने कि और चुनाउचिन क्याहुगा सतमी कंजिन द चुनाउचिन होगा रीये। ठीक ठाक चलेंगे तो बैठेगा चाड़ों तरफ खड़न जा तब पतंगे नहीं तूटेगी नहीं उलिएगा मन जा पर पता नहीं कब होगा नेताओं का सुबा और संजा आपका चुनाओं चिन साइकी चलाता हुगा हाथी का पंजा अच्छा लगा एक जोगदार तालियां बजा दीजिए तालियां इसलिए बजा दीजिए हमारे लिए कोई तालियों विजवर्ट नहीं है आप नहीं बजाएंगे तो हम तो खुदे बजाएंगे आईची कोई है बारी आवा राजनीत के ताल में समारी माचरी जे कई देखी भारी वही के चला उतारी गठरी हम ऐसे तुर्ण बनाते हैं हमको बनाने के अउड़त नहीं रहती है हमने जो कलम बच्पन में उठाई उसकी सियाही अभी तक खतर नहीं हुए क्योंका हाई स्कूल हमारा हर के खेत में पैट के पास कर दा ले गठाई गणने खेत में ले आया इंटर पास करने के लिए दीपक पढ़ने चुपे से सो गया पैर से दीपक गिर गया पूरा गणने खेत खाक हो गया जब रेजल्ट आया मैं इंटर फर्स क्लास पास हो गया मैं अपनी पढ़ाई ह्गिए लिहा रे उपके पूरी काफी साफ है साफ रख दिया अब कि फिर पास हो गए हमने पूरी काफी साफ रख दिया फिर भी पास हतल गए बोले हमारे हाँ सफाई के लिए भी अंक निर्धारी थी तो आप I.S. T.C.S. नहीं बनेंगे तो सफाई कर्मी तो बन ही जाएंगे इतने में बाबू मुलाइन सिंग ने चार हजार सफाई के अर्मियों को कोश्ट भेजा और कहा जो सबसे पहले नाला में कूदेगा वही नोकरी मिलेगा अब भगवान कसम कहा तो इब भवने पहली बार लूंगी उठाए कूद यहीं कूल मिया अब भवने को पठाकूर कूदें फिर यादाओ फिर मौर्या फिर कुसवाहा और जोने यसी लोग रहन कहन बाबू हम कहा जाएंगे कहें आप कहा जाएंगे आप एक भरोसे तो कू गई है जाओ दुल गोतल दागू लेओ दुकान आगई है ना तुम छटपर आतीन में तेरा दिवाना होता ना तुम अध्धा उठाक मारतीन मैं आख से काना होता तो अब की चूना वामें रुपया अतना अधिक होगे हजार पार अब की चूना वामें दिग गएक भवाम लड़का भर भर लई आवे रुपया पुल्जावगा में पीके हुए हैं सब भी हो चुबो तल अपवू यह कोई गाना नहीं है इसमें कोई दम भी नहीं है मगर उससे मोज मस्ती थोड़ा आ जाती है अच्छे सायर आपके बीच में आते हैं सुनाते हैं और इसलिए कहते हैं कि पैदा भाई ले मका नगरी ओ एक ठेश सुनाई दे थाई क्योंकि मैं चांटा हूं सीर्टे सहेदी से सीर्टे सहेदी से यह जिन्दगी महकती है जो आपका गम भी मिले तो हर खुशी महकती है हो गए है चौदा सौ साल आपको गुजरे परबतलक मदीने की हर गली महकती है और जब तक बेटा नहीं आए मा सजदे में रहती है उसके सर पर वाली ओड़नी महकती है उसके सर पैदा भईले मका नगरी अब दुल्ला के लालना अचेरा से नूरे अरे लुटावे बीबी फात्मा अचेरा से नूर माई हुए बीबी मर्यम देहें बधाई गोदिया में तोहरे धूनों जग के कमाई सद का चरन वाके मागए सब मागना कौने दिन मदीने में बुलाई है हमरे साजना हाजी फूसी वने के बहारब रोज आगना अरे कौने दिन मदीने में बुलाई है हमरे साजना